नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस नए वीडियो में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि क्लास नाइन्थ का जो मैथ है, ठीक है, उसका जो चैप्टर सिक्स है, ठीक है, रेखाएँ और कोण, उसका जो प्रश्नावली छः दशमलव दो है, ठीक है, उसे देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन यहाँ पे क्या है कि आपको यहाँ पे एक फिगर दिया गया है, आकृति छः दशमलव दो आठ, ठीक है। इसमें आपसे ये पूछ रहा है कि आपको एक्स और वाई की वैल्यू जो है वो यहाँ पे बतानी है। फिर आपको ये दर्शाना है कि जो ए और ए बी समांतर सी डी है, ठीक है। तो इतनी चीज़ें जो हैं आपको यहाँ पे बतानी है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे ये देखेंगे, ठीक है, कि कोण एक्स और वाई जो है, तो आप अगर यहाँ पे ये देख पा रहे हो, मान लीजिए जो वाई है ये ओ है और ये जो है वो पी है, ठीक है। डी सी डी जो है, जो आपका यहाँ पे टी तिर्यक रेखा जो इसे काट रही है वो ओ पे काट रही है और पहले ए बी को पी पे काट रही है, मान लो, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो हमारा कोण वाई है, ठीक है, वो किसके बराबर है, ये जो हमारा 130 वाला कोण है, ये मान लीजिए आपका एम है, एम ओ सी। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो, कोण एम ओ सी बराबर किसके है, कोण डी ओ पी के, जो कि क्या है, वाई, ठीक है। तो वाई बराबर हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा, 130 डिग्री। यहाँ पे आप रीजन क्या लिख सकते हो कि शीर्षाभिमुख कोण से, ठीक है, ये आपने लिख दिया। अब जो हमारा कोण y है वो कोण x के बराबर है, किसके कारण, एकांतर कोण के कारण। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो कि कोण x बराबर कोण y, किसके कारण, ये जो हमारा शीर्षाभिमुख कोण था, ठीक है। तो कोण x बराबर भी क्या हो जाएगा, 130 डिग्री, ठीक है। आप यहाँ से भी x को निकाल सकते थे कि जो हमारे यहाँ पे ये वाला पॉइंट है, ठीक है, ये मान लीजिए n है, n और m, ठीक है, ये एक रेखा है, तो ये हमारा 50 डिग्री था, तो 180 degree minus 50 degree is equal to 130 degree, ठीक। तो हम वहाँ वहाँ से भी हमें जो है x की वैल्यू उतनी ही मिलती, ठीक है। अब हमारे पास एक्स वाई की वैल्यू जो है वो आ गई वन हंड्रेड थर्टी डिग्री। अब आपको ये दिखाना है कि जो ए है और जो बी है ये क्या है कि समांतर है, ठीक है, ए बी समांतर सी डी, ठीक है। तो हमने ये जानते हैं कि अगर एकांतर कोण जो है वो बराबर होते हैं तो जो रेखाएं होती हैं वो समांतर होती हैं, और हमने ये भी पढ़ा था अगर रेखाएं समांतर हैं तो एकांतर कोण बराबर होंगे, ठीक है। तो आप उसी का विलोम जो है यहाँ पे लगा सकते हो, ठीक है, कि जो एक्स वाई की वैल्यू है कि अंतः एकांतर कोण है, इसीलिए जो है रेखा ए बी समांतर सी डी होगी, रेखा ए बी समांतर सी डी, ठीक। ये हमारा पहला क्वेश्चन हो गया।
ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू ये आपको कहता है कि यदि ए बी समांतर सी डी और सी डी समांतर ई एफ हो, ठीक, ये ए बी समांतर सी डी है और सी डी समांतर ई एफ है, तो और इसमें हमको ये दे रखा है कि y अनुपात z is equal to तीन अनुपात सात, तो हमें x की वैल्यू निकालनी होगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होगा, आप मान लीजिए इसे ये P पे काटती है, इसे Q पे काटती है, और इसे जो है वो R पे काट रही है, ठीक। तो अब आके आपको ये लिखना होगा यहाँ पे कि कोण सी क्यू पी, कोण सी क्यू पी बराबर किसके होगा यहाँ पे, कोण डी क्यू आर के, कोण डी क्यू आर के, ठीक। ये वाला जो कोण है ये वाई वाले कोण के बराबर किसके कारण, शीर्षाभिमुख कोण के कारण, शीर्षाभिमुख कोण, ठीक है, मान लीजिए। तो अब हमारे पास क्या आ जाएगा, कोण सी क्यू पी बराबर, सॉरी यहाँ पे हमें लिखना होगा कोण सी पी क्यू हमारा क्या था, कोण वाई बराबर कोण डी क्यू आर, ठीक है। तो ये हमारा वाई बन गया। तो हमारा वाई और जेड का अनुपात दिया है, ठीक है, कोण वाई अनुपात कोण जेड बराबर तीन अनुपात सात, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे ये लिख सकते हो कि माना अनुपातिक स्थिरांक, अनुपातिक स्थिरांक बराबर X X A B C D कुछ भी आप मान सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर है, ठीक है। मान लीजिए कि हमने जो है वो x मान लिया यहाँ पे, वैसे तो हमें x की वैल्यू निकालनी है तो मान लीजिए मैं इसे k मान लेता हूँ, ठीक है, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये x की वैल्यू आ गई यहाँ पे कहाँ से, ठीक है। तो मान लीजिए मैंने उस अनुपातिक स्थिरांक को k मान लिया, ठीक है। अब ये हमारे पास क्या आ जाएगा, y अनुपात z आ जाएगा हमारे पास तीन के अनुपात सात की, ये आ जाएगा। अब हमारा ये कोण y और कोण z, ठीक है, आप यहाँ पे देख सकते हो कोण y और कोण z को, ये क्या है, ये क्रमागत अंतःकोण है, ठीक है। तिर्यक रेखा के एक ही ओर जो कोण बनता है, ठीक है, वो हमारे क्रमागत कोण होते हैं, ठीक। और क्रमागत कोणों का योग जो है वो क्या होता है, 180 डिग्री होता है। तो आप यहाँ पे क्या लिख सकते हो कि आगे अब आपका है कि कोण y प्लस कोण z बराबर 180 डिग्री, ठीक। यहाँ पे आप लिख सकते हो कि क्रमागत कोण का योग, ठीक है, इसे आप कोण मान लीजिएगा। तो अब हमारे पास क्या है, तो y का मान तीन के प्लस सात के बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। तो अब हमारे पास सात तीन दस के हो जाएगा, दस के बराबर एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। तो के बराबर हमारे पास कितना जाएगा, एक सौ अस्सी by ten is equal to अट्ठारह डिग्री। ये आ गया हमारे पास के की वैल्यू। अब आप इसे कोण y निकालने के लिए पुट कर दो। कोण y हमारे पास क्या था, तीन के, तो आपका यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री इंटू अठारह degree is equal to fifty four degree, ठीक। अब आप इससे कोण जेड भी निकाल सकते हो। कोण जेड हमारे पास कितना था, सात के बराबर कितना हो जाएगा, सात इंटू अट्ठारह बराबर एक सौ छब्बीस डिग्री, ठीक है। इतना आपने यहाँ पे जो है वो निकाल लिया। अब आपको वापस फिगर को देखना पड़ेगा, ठीक है। तो अब आपको x की वैल्यू पूछा, ठीक, तो आपका ए बी समांतर सी डी समांतर ई एफ है, ठीक। तो अगर ए बी समांतर सी डी है और सी डी समांतर ई एफ है तो ए बी समांतर ई एफ तो होगा ही, ठीक है, क्योंकि अगर कोई एक रेखा जो है वो दूसरे के समांतर है तो उसके समांतर जो अगली रेखा होगी वो दोनों जो है वो आपस में समांतर होंगे, ठीक है। तो अगर आप देखो कि जो हमारा कोण x यहाँ पे बना है और कोण z, ये क्या है, एकांतर कोण है, ठीक। आप इसे c को जो है वो भूल जाइए, मान लीजिए, ठीक है, c को भूल जाइए, तो ये हमारा एकांतर कोण हो जाएगा। तो आप यहाँ पे ये लिख सकते हो कि कोण z बराबर कोण x बराबर, यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, एकांतर कोण, ठीक है, एकांतर कोण से, ओके। तो कोण x बराबर हमारा क्या आ जाएगा, 126 डिग्री, ठीक। तो हमने x की भी वैल्यू निकाल ली यहाँ पे, कोण y की, z की, सबकी वैल्यू हमने यहाँ पे निकाल ली है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number three. Question number three आपको यहाँ पे ये कहता है कि ए बी समांतर सी डी, ये जो हमारी ए बी है रेखा वो सी डी के समांतर है, ठीक है, और जो ई एफ है ये जो है वो इस सी डी के ऊपर लंब है, मतलब 90 डिग्री का कोण जो है वो बना रही है। अगर आपको इतना दिया है कि कोण जी ई डी, कोण जी ई डी ये वाला पूरा कोण, ये कितना दिया है आपको 126 डिग्री। अब आपको यहाँ पे क्या क्या निकालना है वो आप देख लो। ए जी ई निकालना है, कोण ए जी ई ये वाला कोण, और जी ई एफ, जी ई एफ ये वाला कोण, एक कोण अभी आपका और बच रहा है, कोण एफ जी ई, कोण एफ जी और ई, ये अंदर वाला कोण, ठीक है। इन तीनों को आपको यहाँ पे निकालना है, ठीक है। तो चलिए हम अपना यहाँ पे डायग्राम जो है वो बना लेते हैं कि हमारे पास जो है वो आ, ये हमारा जो है वो 90 डिग्री दिया है और ये वाला टोटल 126 डिग्री दिया है, ठीक है, 126 डिग्री, ओके। चलिए देखते हैं आगे हमारे पास क्या क्या दिया है। हमारे पास ये दिया है, मान लीजिए दिया गया जो है, ठीक है, ये दिया है कि कोण जी ई डी, कोण जी ई डी बराबर 126 डिग्री, ठीक है, ये हमें दे रखा है, ठीक है। और चलिए सबसे पहला हम निकालते हैं अपना कोण जी ई एफ को, सबसे पहले वाले इस कोण को निकालते हैं, ठीक है, या फिर चलिए इसे छोड़ दीजिए। सबसे पहले हम इस कोण को निकालते हैं, किस कोण को, जो हमारा ए जी ई है, ठीक। ये कुछ आ, आप सरलता से इसे कर लोगे, ठीक है। इसके बाद हम अपना नेक्स्ट देखेंगे। तो आगे हम देखेंगे कोण ए जी ई, कोण ए जी ई, कोण ए जी ई बराबर किसके हो जाएगा, जो हमारा कोण जी ई डी है, कोण जी ई डी किसके कारण, एकांतर कोण के कारण, ठीक है, एकांतर से, क्योंकि जो हमारी ए बी है, ठीक है, यहाँ पे आप लिख सकते हो कि चूंकि ए बी समांतर सी डी, इसलिए जो है ये एकांतर कोण से बराबर हो जाएगा। तो जो हमारा कोण ए जी ई है वो किसके बराबर हो जाएगा, 126 डिग्री के बराबर। अब आप इस दूसरे वाले कोण को निकाल लीजिए, ठीक है, मैं ग्रीन से कर देता हूँ इस वाले कोण को। तो आगे आप लिख सकते हो कोण जी ई एफ, कोण G E F is equal to, ये जो हमारा ये वाला कोण है, ठीक है, इसमें आपको क्या करना पड़ेगा, नाइन, इस जो हमारा ये टोटल है इसमें से 90 डिग्री आप अगर डिवाइड कर दो, ठीक है, तब हमें मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लिख सकते हो यहाँ पे कि कोण जी ई डी, कोण जी ई डी माइनस कोण क्या हो जाएगा, कोण एफ ई डी, कोण एफ ई डी, ठीक है। चलिए मैं इसे यहाँ पे ये इरेज कर दूं अगर, ठीक है, मान लीजिए, ठीक है, ये हमने इरेज कर दिया।
ठीक है, इस तरह से आप इसे मिल, तो अगर हमें ये वाला कोण दिया है, ये वाला कोण और ये वाला पूछ रहा है, ठीक है, तो अगर हम पूरे में से ये छोटा वाला कोण घटा दे तो ये वाला कोण हमें मिल जाएगा। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो ये कोण जी ई एफ बराबर जी ई डी हमारे पास कितना दिया था 126 डिग्री माइनस ये 90 डिग्री, ये तो हमें दिया था लंब होने के कारण। तो अब आ जाएगा हमारे पास कोण जी ई एफ, कोण जी ई एफ, इसमें से हम इसे घटाएंगे तो आ जाएगा हमारे पास ये सिक्स और ये थ्री, ओके, ये आ जाएगा हमारे पास थर्टी सिक्स। नेक्स्ट हमारे पास क्या सिद्ध करना था हमें, ज्ञात करना एफ जी ई, ये वाला जो पॉइंट है ये हमें दे रखा है एक सौ छब्बीस डिग्री, ठीक है, दे रखा है ना एक सौ छब्बीस डिग्री, ठीक है। आ, ये वाला कोण हमसे पूछ रहा है, तो आप रैखिक कोण लगा सकते हो, इन दोनों का योग जो है एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा, इसमें से आप जो एक सौ अस्सी माइनस कर दोगे तो ये वाला कोण आपको मिल जाएगा, ठीक। या फिर एक तरीका आप और कर सकते हो कि ये जो हमारा जी ई एफ है ये एक ट्रायंगल बन गया, हमारा 90 डिग्री दिया है, इसे हमने, अ, 36 डिग्री जो है वो कैलकुलेट कर लिया, इन दोनों का जो है जोड़ करके आपको क्या करना होगा कि, अ, 180 डिग्री में से निकाल देना होगा, ठीक है। तो चलिए हम रैखिक कोण से निकालते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, आप यहाँ पे ये लिख सकते हो कि, अ, कोण एफ जी ई बराबर क्या हो जाएगा, कोण जो हमारा, अ, ये वाला कोण है, ठीक है, या फिर आप आसानी से ये लिख सकते हो कि सबसे पहले आप लिख दो कि 180 डिग्री माइनस कितना हो जाएगा कोण ए जी ई, ठीक है। तो अब 180 डिग्री माइनस 126 डिग्री इज इक्वल टू हमारे पास कितना आ जाएगा, ये 4 और ये 5, ठीक है, 54 डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से हमने जो है, अ, अपनी सारी वैल्यूज़ को जो है वो निकाल ली। ये हमारे पास आया था कितना 54, ये आया था 36, ये आया था 126 डिग्री, ठीक है। तो इस तरह से आप जो है क्वेश्चन नंबर 3 को जो है वो सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम जो है क्वेश्चन नंबर 4 से, अ, 6 तक सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि आगे हम इस तरह की जो भी वीडियो बनाएं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप उसे सबसे पहले देख सकें। Thank you for watching this video.